नमस्कार। जीवन से हताश हो, जीवन से उदास हो, अपने आप से निराश हो, आपने अपने आप को ऐसा समझ लिया कि मैं निकम्मा हूं, नाकारा हूं, मैं कुछ नहीं कर सकता। आपके मन में यह भावना भर गई है क्या? आपको हर तरफ असफलता मिलती है, आपने जो चाहा वो नहीं मिला, आपकी उम्र भी 40 तक की हो गई है, लेकिन आपको अभी तक पता नहीं चला कि मैं कहां जा रहा हूं, मैं क्या करूं, मैं क्या दिशा में जाऊं। आप भी अपने आप को होपलेस कर चुके हो। इस कंडीशन में क्या करें? इस कंडीशन में एक बात ध्यान रखना कि मन में इस चीज की कमी मत होने देना। अगर आपके मन में इस चीज की कमी हो गई ना, तो आप 40 तो क्या, आप 60, 70 और 90 और लास्ट में अपने जीवन से चले भी जाओगे तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। आप उम्र को मत देखिए। अगर आपके मन में यह चीज है ना, तो आप उम्र को मत देखिए। आप किसी भी उम्र में, आप किसी भी जगह सक्सेस हो सकते हो। आप अपने आप को होपलेस मत मानिए। आप अपने आप को एक निराशा के भाव में मत डुबोइए। आपने अगर अपने मन में यह चीज रखी है ना, तो जिंदगी तो कहीं से भी स्टार्ट हो सकती है। कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि मैंने 25 साल में धमाका कर लिया, मैंने 30 साल की उम्र में धमाका कर दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपके मन में यह चीज है ना, तो आप 40, 50 और 60 के उम्र में भी दुनिया में धमाका कर सकते हो और अपना नाम कर सकते हो। बस अपने मन में यह चीज रखना। और पता है वो कौन सी चीज है? आपका आत्मविश्वास और उम्मीद। अगर आप अपने आप के मन में आत्मविश्वास रखोगे ना और जीवन के प्रति उम्मीद रखोगे कि मैं कुछ कर सकता हूं, तो दावा है मेरा आपसे कि अपने उम्र को मत देखिए। आप किसी भी उम्र में, किसी भी स्टेज पे आप सक्सेस हो सकते हो, आप सफल हो सकते हो। अपनी उम्र की तरफ मत देखना और निराशा अपने मन में मत भरना। आत्मविश्वास और उम्मीद के साथ में लड़ते रहना अपनी जिंदगी से। सफलता आपको अवश्य मिलेगी। जीवन में ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल भरे पड़े हैं जो लोग अपनी उम्र को भी मात देकर सफलता के शिखर पर पहुंचे। नेल्सन मंडेला, दक्षिणी अफ्रीका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति।
अपने जीवन के 27 साल तक जेल में रहे, 27 साल तक। You can believe it. जब वो जेल में रहे तो उन्होंने भी तो आशा छोड़ी होगी, उन्होंने भी तो निराशा आई होगी, उनको अभी तो धैर्य टूटा होगा, लेकिन उनके मन में आत्मविश्वास और उम्मीद थी कि एक न एक दिन मैं कुछ कर जाऊंगा। और क्या हुआ, 76 की उम्र में दक्षिणी अफ्रीका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति बने। 76 की उम्र में, you can believe it. कितना संघर्ष भरा जीवन रहा। इसीलिए ध्यान रखना कि जीवन तो कहीं से भी शुरू हो सकता है, जिंदगी तो कहीं से भी शुरू हो सकती है, बस उम्मीद और आत्मविश्वास कभी कम मत करना। बोमन ईरानी 44, 44 की उम्र में एक्टर बने। अब आप कहते हो ना 44 की उम्र मतलब कि इंसान रिटायर के करीब आता है, लेकिन वो 44 की उम्र में एक्टर बने। उससे पहले क्या करते थे? वेटर थे या फोटोग्राफी करते थे। तो उनके मन में भी तो निराशा, उनके मन में भी तो एक हताशा आई होगी, फिर भी उन्होंने उम्मीद और अपने अंदर आत्मविश्वास रखा और आज इस स्टेज पर पहुंचे। तो ध्यान रखना, उम्र तो एक महज नंबर है, उम्र की तरफ मत जाना। कर्नल सैंडर्स 65 की उम्र में फ्राइड चिकन लॉन्च किया। 65 की उम्र, 65 की age, you can believe it. 60 की उम्र पे तो लोग रिटायर्ड हो जाते हैं। 65 एज में फ्राइड चिकन लॉन्च किया। उससे पहले क्या करते थे? एक हाईवे पर ढाबा चलाते थे चिकन का, देखिए आप। और 65 की उम्र में चिकन फ्राइड लॉन्च किया और आज उनका केएफसी फूड्स पूरे विश्व में रनिंग कर रहा है। 120 देशों में 18,000 से ज्यादा आउटलेट्स हैं। तो आप क्यों नहीं कर सकते? 65 की एज, अब आप देख लिए जब 65 की एज तक आए तो उनको कितनी हताशा, कितनी निराशा और कितनी उदासी आई होगी, कितना अपने आप के ऊपर लज्जा आई होगी। फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी, हताशा को अपने मन में नहीं आने दिया और अपने मन में आत्मविश्वास और उम्मीद रखा और आज टॉप पर पहुंचे। तो ध्यान रखना, आपकी जिंदगी कहीं से भी शुरू हो सकती है, बस आत्मविश्वास और उम्मीद मत छोड़ना। जिंदगी तो कहीं से भी शुरू हो सकती है। जॉन पेम्बर्टन 55 साल की उम्र में कोका कोला का आविष्कार किया। तो अब आप इतने सारे उदाहरण आपके सामने हैं, उम्र पर मत जाइए, अपने अंदर उम्मीद और अपने अंदर एक आत्मविश्वास रखिए, आप दुनिया में कुछ भी कर जाओगे। रे क्रो 56 की उम्र में मैकडोनाल्ड्स की स्थापना की। ऐसे उदाहरणों से जीवन जिंदगी भरी पड़ी है। जो इंसान 40 से ऊपर की उम्र में, 40 से उम्र में, 50 की उम्र में, 60 की उम्र में उन्होंने झंडे गाड़े, तो आप तो 40 की उम्र और 35 की उम्र में भी थक रहे हो, अपने आप के अंदर हताशा और निराशा भर रहे हो। यह बहुत गलत बात है। अपने अंदर उम्मीद और आत्मविश्वास जरूर रखना। अगर ये दो चीजें आपके पास है ना, तो आपकी जिंदगी कहीं से भी स्टार्ट हो सकती है। जरूरी नहीं कि आप अपने जिंदगी के शुरुआती चरणों में सफल हो जाओ। सफल होने के लिए कोई उम्र मायने नहीं रखेगी आपके सामने, अगर आपके मन में ये दो चीजें हैं तो। इसलिए हताशा, निराशा और उदासी अपने जीवन में मत रखना। आत्मविश्वास और उम्मीद रखना। दावा है मेरा आपसे, आप किसी भी स्टेज पर सफल हो सकते हो।